सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और नए वीडियो की अपडेट तुरंत पाने के लिए दबाइए बेल आइकन। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे Double Bottom के विषय में। Double Bottom Chart Pattern का ही एक रूप है। दोस्तों, Double Bottom को W Bottom भी कहते हैं क्योंकि इसकी रचना चार्ट में अंग्रेजी शब्द W की तरह दिखाई देती है। Double Bottom Chart Pattern मंदी के ट्रेंड में आने वाला bullish reversal Chart Pattern है। मतलब कि बाजार में जो मंदी का ट्रेंड चल रहा है वो अब समाप्त हो चुका है और अब तेजी की शुरुआत होने वाली है। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं कि Double Bottom Chart Pattern कैसे बनता है और इसके बनते समय हमें किन-किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, चार्ट में हम देखते हैं कि बाजार में लंबा मंदी का ट्रेंड चल रहा है और Double Bottom के बनने में यह महत्वपूर्ण है कि पिछला ट्रेंड डाउन ट्रेंड हो। जब चार्ट में Double Bottom का पहला बॉटम बने तो यह जरूरी है कि यह पहला बॉटम पिछले ट्रेंड का लोवेस्ट लो हो, पिछला ट्रेंड यानी कि डाउन ट्रेंड का लोवेस्ट लो हो। इसके बाद ट्रेंड लोवेस्ट लो बनाकर प्राइस सपोर्ट लेकर ऊपर की ओर चलना शुरू होता है। यह ऊपर की चाल लगभग 10% से 20% हो सकती है। इस पहले बॉटम में वॉल्यूम दूसरे बॉटम की तुलना में अक्सर ज्यादा होता है। पहला बॉटम बनने के बाद जब बाजार ऊपर की ओर चलता है तब वॉल्यूम साधारण हो जाता है। इसके कुछ समय बाद यह ऊपर की चाल रेसिस्टेंस लेकर रुक जाती है और कुछ समय तक एक रेंज में ट्रेड करती है। अब कुछ समय तक रेसिस्टेंस पर रुकने के बाद प्राइस वापस से नीचे की तरफ जाता है और ठीक उसी लेवल पर या उसके आसपास दूसरा बॉटम बनाता है। यह दूसरा बॉटम पहले बॉटम की तुलना में 3% तक ऊपर नीचे हो सकता है। इस दूसरे बॉटम में वॉल्यूम पहले बॉटम की तुलना में कम होता है, लेकिन जब प्राइस दूसरे बॉटम से रेसिस्टेंस बनाकर वापस ऊपर की ओर चलने लगता है तो यह तेजी की चाल बहुत तेज होती है और तेजी की चाल के साथ वॉल्यूम भी बढ़ने लगता है। दोस्तों, दो बॉटम के बीच में कम से कम 7 या 8 कैंडल की गैप तो होना ही चाहिए। अगर इससे कम गैप है तो इसे एक वैलिड Double Bottom नहीं माना जा सकता। तो दोस्तों, इस प्रकार से Double Bottom की रचना होती है। दोस्तों, Chart Pattern के साथ टाइम फ्रेम का कोई इतना अधिक महत्व नहीं माना जा सकता है क्योंकि यह हर एक टाइम फ्रेम में बन सकते हैं और हर एक टाइम फ्रेम में अच्छी तरह से काम भी करते हैं। दोस्तों, अब हम समझते हैं कि दो बॉटम के बीच में कम से कम कितना अंतर होना चाहिए। दोस्तों, अगर आप Double Bottom को इंट्राडे चार्ट में देख रहे हैं तो दो बॉटम के बीच में कम से कम 7 या 8 कैंडल की गैप तो होना ही चाहिए। शॉर्ट टर्म के लिए दो बॉटम के बीच में 3 से 4 हफ्तों का अंतर योग्य माना जाता है। मीडियम टर्म के लिए दो बॉटम के बीच में 3 से 4 महीने का अंतर योग्य माना जाता है।
और लॉन्ग टर्म के लिए दो बॉटम के बीच में एक से दो साल या उससे भी अधिक का अंतर हो सकता है। यह तीनों नियम डेली चार्ट के हिसाब से हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम समझते हैं Double Bottom Chart Pattern के साथ हम खरीदी कैसे कर सकते हैं। उससे पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आपने अभी तक Risk Reward Ratio और Stop Loss Theory का वीडियो नहीं देखा है तो आप इन दोनों वीडियो को देख लीजिए, क्योंकि Chart Pattern के साथ खरीदी और बिकवाली करने में Risk Reward Ratio और Stop Loss Theory का महत्वपूर्ण उपयोग है। इन दोनों वीडियो की लिंक मैंने इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल रखी है, आप वहां जाकर यह दोनों वीडियो देख सकते हैं। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और समझते हैं Double Bottom के साथ हम खरीदारी कैसे कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप चार्ट में Double Bottom का फॉर्मेशन देख रहे हैं तो आपको इसमें खरीदी करने के लिए सबसे पहले दोनों बॉटम के बीच में जो रेसिस्टेंस है उस रेसिस्टेंस के हाई को टच करते हुए एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींचना होगी। इस हॉरिजॉन्टल लाइन को Double Bottom Chart Pattern के साथ नेकलाइन कहते हैं। अब आपको इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि जब प्राइस दूसरा बॉटम बनाने के बाद जब कोई कैंडल नेकलाइन के ऊपर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है और खरीदी करने के तुरंत बाद जिस कैंडल ने नेकलाइन के ऊपर क्लोजिंग दी है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको एक और बात का ध्यान रखना बहुत जरूरी है कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो Risk Reward Ratio के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। अगर डिफरेंस दो प्रतिशत के नियम के अनुसार नहीं है तो आपको यह ट्रेड नहीं लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। अब इसमें आखिरी पॉइंट यह है कि हमें प्रॉफिट बुक कहाँ पर करना है। प्रॉफिट बुक करने के लिए आपको यह देखना है कि जहां से प्राइस पहली बार नेकलाइन के नीचे जाता है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट ए, और जहां पर पहला बॉटम बनता है इसे हम नाम देते हैं पॉइंट बी। अब पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा टारगेट है। दूसरा बॉटम बनने के बाद जब प्राइस नेकलाइन के ऊपर चला जाता है तब पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो ऊपर की ओर हमारा टारगेट होगा। जैसे कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का डिफरेंस 10 पॉइंट का है तो हमारा टारगेट नेकलाइन के ऊपर 10 पॉइंट का होगा और जब प्राइस 10 पॉइंट के डिफरेंस तक पहुंच जाए तो हमें तुरंत प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों, इस प्रकार से हम Double Bottom के साथ खरीदी कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, अब हम चार्ट में Double Bottom Chart Pattern को समझ लेते हैं। सबसे पहले आप अपने चार्टिंग सॉफ्टवेयर में जाइए और चार्ट को खोल लीजिए। दोस्तों, Chart Pattern के साथ टाइम फ्रेम का कोई इतना महत्व नहीं है, इसलिए आपको जिस भी टाइम फ्रेम में Double Bottom का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है आप उस टाइम फ्रेम को खोल लीजिए।
जैसा कि मुझे डेली चार्ट में Double Bottom का फॉर्मेशन दिखाई दे रहा है, यहाँ पर हमारा पहला बॉटम हो गया ये वाला और दूसरा बॉटम हो गया ये वाला। तो अब हम यहाँ पर सबसे पहले Double Bottom के बीच में जो रेसिस्टेंस है उसके ऊपर एक नेकलाइन खींचते हैं। तो ये हो गई हमारी नेकलाइन। अब हमें इसमें खरीदी करने के लिए यह देखना है कि दूसरा बॉटम बनने के बाद जब प्राइस जिस कैंडल में नेकलाइन के ऊपर जाकर क्लोजिंग दे दे तो उसके बाद वाली कैंडल में हमें खरीदी करना है। तो यहाँ पर प्राइस इस वाली कैंडल में नेकलाइन के ऊपर क्लोजिंग दे रहा है। इसका मतलब ये है कि हमें इस वाली कैंडल में खरीदारी करना है और खरीदारी करने के तुरंत बाद जो कैंडल नेकलाइन के ऊपर क्लोजिंग दे रही है उसके लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसका मतलब ये है कि हमें इस कैंडल के लो के नीचे का स्टॉप लॉस लगाना है। इसी बीच ट्रेड लेने से पहले आपको Risk Reward Ratio के दो प्रतिशत के नियम का भी ध्यान रखना है। मतलब कि आपके खरीदी करने के पॉइंट से स्टॉप लॉस लगाने के पॉइंट के बीच का जो डिफरेंस है वो Risk Reward Ratio के दो प्रतिशत के नियम के अनुसार ही होना चाहिए, तभी आपको ट्रेड लेना है। ट्रेड लेने के बाद आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस का उपयोग करना है। इसके बाद प्रॉफिट बुकिंग के लिए आपको यह देखना है कि पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच के डिफरेंस को हमें टारगेट मानना है। तो हमारा पॉइंट ए हो गया ये वाला और पॉइंट बी हो गया ये वाला। तो पॉइंट ए और पॉइंट बी के बीच का जो डिफरेंस है वो हमारा टारगेट है। तो अब आप देखिए कि इस वाली कैंडल में हमारा टारगेट अचीव हो रहा है, तो हमें इस वाली कैंडल में प्रॉफिट बुक करना है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम Double Bottom के साथ खरीदारी कर सकते हैं। तो दोस्तों यह थी Double Bottom के विषय में संपूर्ण जानकारी। उम्मीद है आपको यह जानकारी पसंद आई होगी। अगर वीडियो से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल आपके दिमाग में है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे। गुड बाय, धन्यवाद।